दोस्तों, आज मैं जिस गाड़ी के बारे में बात करने वाला हूँ, उस जैसी दिखने वाली गाड़ियों के लोगों के कमरों में पोस्टर हुआ करते थे। और आज की डेट में we are very lucky to have this car in a price range जो कि एक काफ़ी अफोर्डेबल में आती है। मैं आपसे बात कर रहा हूँ HYUNDAI VERNA के बारे में और क्या खूबसूरती से HYUNDAI के इंजीनियर्स ने इस पे काम किया है। मतलब काबिल तारीफ़ इस सेगमेंट की सभी गाड़ियों को पछाड़ देती है। अगर इसकी कोई टक्कर कर पाती है गाड़ी तो या तो स्लाविया या फिर वर्टोस आपकी थोड़ा बहुत इसके मुकाबले में दिखने दिखाने में अच्छी लगती है, नहीं तो ये गाड़ी जो है बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन लुक के साथ में हमें देखने को मिल जाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसका बेस वेरिएंट और इसके SECOND BASE variant में क्या कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिलता है फीचर्स का। उसके साथ साथ इस गाड़ी की सारी बेसिक बातें बताऊँगा आपको और उसके अलावा मैं एक कंपेरिजन करके आपको बताऊँगा कि अगर आप बेस वेरिएंट से SECOND BASE में जा रहे हो तो क्या आपके लिए फ़ायदे का सौदा है या फिर आपको बेस के साथ ही जाना चाहिए। अब डिफरेंसेस आपको क्या कुछ देखने को मिल जाते हैं ये तो आपको किसी भी वीडियो में, ब्रोशर में या शोरूम विजिट कर कर पता चल सकता है, लेकिन मेरा वीडियो बनाने का मोटिव ये है कि मैं आपको इवेल्युएट करके बताऊँ कि अगर आप जितना पैसा फालतू दे रहे हो ऊपर वाले वेरिएंट में जाने का, तो क्या वो आपका उन फीचर्स के हिसाब से वसूल हो पा रहा है कि नहीं। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars everymade cars पर, जहाँ पर कि आपको इसी तरीके की honest comparison, reviews, automotive information, news update सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है। तो अगर आपको इसी तरह का कंटेंट देखना पसंद है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी के कुछ बेसिक फीचर्स बताऊँगा कि यहाँ पर आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है। और हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले प्राइसिंग की। तो प्राइसिंग की अगर हम यहाँ पर बात करें तो दोनों गाड़ियों में हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ पर आपका आ जाता है वरना का EX variant, जो कि आपका 1.5 नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन के साथ में आते हैं हमारे दोनों वेरिएंट जो आज हम रिव्यू करने वाले हैं। और अगर हम EX variant की बात कर रहे हैं तो उसका जो एक्स शोरूम प्राइस है वो दस लाख छियानवे हजार रुपए है और आपके S variant का जो प्राइस है वो ग्यारह लाख छियानवे हजार रुपए है। पूरा पूरा आपको मोटा मोटा एक लाख रुपए का डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलता है। अब उसके बाद में हम बात कर लेते हैं यहाँ पर हमें इंजन स्पेक्स क्या देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर हमको डेढ़ हजार सीसी का फोर सिलेंडर इंजन देखने को मिल जाता है। 1.5 MPI series का इंजन है, जिसमें हमें 113 bhp की पावर और 143.8 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिल जाता है। उसके बाद में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इस गाड़ी की डायमेंशंस की, तो आप स्क्रीन पर अपने सामने देख सकते हो। यहाँ पर आपको length, width, height, wheel base और ग्राउंड क्लियरेंस कितनी देखने को मिल जाती है। बहुत अच्छा यहाँ पर आपका व्हील बेस देखने को मिल जाता है। 2670 mm का ड्राइवेबिलिटी इस गाड़ी की जबरदस्त होने वाली है। बॉडी रोल खत्म एकदम ना के बराबर होने वाला है और एक अच्छी खासी एडुकेट ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है। उसके साथ साथ यहाँ पर अगर मैं माइलेज और रेंज की बात करूँ तो यहाँ पर 18.6 किलोमीटर पर लीटर का कंपनी के लिए माइलेज आपको देखने को मिलता है और रेंज यहाँ पर आपको फुल टैंक पर 837 किलोमीटर की देखने को मिल जाती है। उसके बाद में अगर मैं बात करूं यहाँ पर आपसे बूट स्पेस और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो यहाँ पर आपको पाँच सौ 28 लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिलता है और 45 लीटर्स का फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाता है। दोस्तों, मैंने आपको ये सारी बातें बताई। अब मैं इसके साथ साथ आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आपको इस गाड़ी पर एज स्टैंडर्ड तीन साल अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी देखने को मिलती है और सात साल की एक्सटेंडेड वारंटी देखने को मिल जाती है। अगर मैं यहाँ पर आपसे इस गाड़ी के स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पर सिक्स एयरबैग्स एज स्टैंडर्ड आपको देखने को मिलते हैं और ये सारे फीचर्स जो कि आपको स्क्रीन पर इस टाइम फ्लैश हो रहे हैं, ये सारे वो तमाम फीचर्स हैं जो कि आपको एज स्टैंडर्ड इस गाड़ी में सेफ्टी के तौर पर देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत कमेंडेबल है इतने सारे सेफ्टी फीचर्स को across all variants as standard रखना। तो दोस्तों, अब बात करते हैं मुद्दे की कि यहाँ पर आपको अगर आप एस वेरिएंट लेते हो, अगर आप एक लाख रुपया एक्स्ट्रा देते हो तो वहाँ पर आपको क्या कुछ एडिशनल देखने को मिलता है, आपके पैसे का क्या फायदेमंद आपको देखने को मिलते हैं फीचर्स और क्या वो उतनी वैल्यू रखते हैं या फिर नहीं रखते हैं। सबसे पहली चीज, यहाँ पर आपको आइडियल स्टार्ट स्टॉप देखने को मिल जाता है। आइडियल स्टार्ट स्टॉप का मतलब आप जब ट्रैफिक में खड़े होते हैं, रेड लाइट पे खड़े होते हैं, तो आपकी गाड़ी ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। फिर जैसे ही आप क्लच रिलीज करते हैं या फिर ब्रेक रिलीज करते हैं ऑटोमेटिक कार में, तो वो ऑटोमेटिकली आपकी स्टार्ट हो जाती है। इससे कहीं ना कहीं आपके फ्यूल की सेविंग्स होती हैं। दूसरी चीज दोस्तों, यहाँ पर आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। आपकी जो टायर की प्रोफाइल है वो आपकी सेम रहती है, लेकिन यहाँ पर आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर मैं टायर की प्रोफाइल की बात करूं तो आपको 185 65 आर 15 के टायर्स देखने को मिलते हैं, जो कि बेस वेरिएंट में आपके स्टील व्हील्स में आते हैं, यानी कि वहां पर आपको व्हील कैप देखने को मिलती है, लेकिन आपके एस वेरिएंट में वो विद अलॉय व्हील्स आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों, आपको इस गाड़ी में ऑटोमेटिक एसी देखने को मिलता है, जबकि बेस वेरिएंट में आपका मैनुअल एसी आता है। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक एसी के साथ साथ रियर एसी वेंट्स भी देखने को मिल जाते हैं, तो पीछे वाले पैसेंजर्स को भी काफी कंफर्टेबल होने वाला है, जबकि वो लॉन्ग ट्रिप्स वगैरह पर जाएंगे या फिर गर्मी बहुत ज्यादा होगी तो एकदम से ब्लोअर के साथ में उनको एक एसी भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको ग्लो बॉक्स जो देखने को मिलता है उसमें कूलिंग फंक्शन देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपका क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाता है, जो आपकी हाईवे ड्राइविंग के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। यहाँ पर आपको स्टीयरिंग में टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट्स देखने को मिल जाती हैं। उसके साथ साथ आपके बेस वेरिएंट में जो टर्न इंडिकेटर होता है वो आपका फेंडर पर दिया गया है, लेकिन यहाँ पर आपको वो ORVM पर देखने को मिल जाता है। दोस्तों, यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना भी देखने को मिल जाता है, which is missing in base variant. उसके साथ साथ आपको यहाँ पर फ्रंट में एलईडी डीआरएल्स देखने को मिलते हैं, जो कि मिसिंग है आपके बेस वेरिएंट में। अगर उसके आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर लाइटिंग सेटअप की बात करें तो आपको रियर में यहाँ पर कनेक्टेड एलईडी टेल लैंप्स का सेटअप देखने को मिल जाता है, जो बहुत खूबसूरत लगता है वरना में, और ये आपका मिसिंग है आपके बेस वेरिएंट में। यहाँ पर आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ आपका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो कंप्लीटली डिजिटल आता है। आप स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे होंगे कि आपका एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता है बेस वेरिएंट में और डिजिटल आता है आपका एस वेरिएंट में। तो ये काफी ज्यादा अट्रैक्टिव, काफी फ्यूचरिस्टिक और काफी खूबसूरत लगता है देखने में। दोस्तों, एक और बहुत बड़ा फर्क वो ये कि यहाँ पर ये गाड़ी में आपको आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है, जो कि एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी के साथ में आता है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको चार स्पीकर्स, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपके एक्सपीरियंस को बहुत ज्यादा एनहेंस करते हैं। यहाँ पर आपको फ्रंट में आर्मरेस्ट विद स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है। दोस्तों ये वो तमाम फीचर्स थे जो कि आपको एस वेरिएंट में जाने में एक लाख रुपए में देखने को मिल रहे हैं। और अगर अब मैं वर्डिक्ट की बात करूं तो यहाँ पर एक लाख रुपए के हिसाब से आपको दुनिया भर के फीचर्स देखने को मिल रहे हैं। मतलब ट्रस्ट मी, मैंने बहुत गाड़ियों के कंपैरिजन किए हैं और ये one of the most valuable variant होने वाला है। यहाँ पर फर्क आपका सिर्फ एक लाख रुपए का है, लेकिन जो आपको फीचर्स मिल रहे हैं कम से कम वो दो लाख रुपए की वैल्यू पैक करते हैं। अगर आपको बजट का इशू नहीं है, और अगर इशू है भी तब भी आई वुड रिकमेंड कि आप एस वेरिएंट के लिए जाओ, आप ई एक्स वेरिएंट के लिए ना जाओ, क्योंकि यहाँ पर इतने फीचर्स आपको एस वेरिएंट में देखने को मिल रहे हैं जो एक लाख रुपए की पूरी भरपाई कर देते हैं। चाहे आप रियर एसी वेंट देख लो, ग्लव बॉक्स कूलिंग देख लो, क्रूज कंट्रोल देख लो, आपका स्टीयरिंग भी टेलीस्कोपिक आ जाता है, टर्न इंडिकेटर्स भी आपके ओ आर वी एम्स पर पहुंच जाते हैं। मतलब बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर आपका एस वेरिएंट आपको देखने को मिल जाता है। एलॉय व्हील्स भी आपको देखने को मिल रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपका पूरा ही बदल जा रहा है। मतलब ये जो गाड़ी है एस वेरिएंट, आपको ऐसा लगेगा कि अगर आप ई एक्स से एस में आ रहे हो तो आप एक दूसरी ही गाड़ी के अंदर आ गए हो, क्योंकि इसके अंदर पूरा ही आपका जो एक्सपीरियंस है वो पूरा ही बदल जा रहा है। आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जा रहा है। अगर आप ई एक्स वेरिएंट लेते हो, उसमें पैसा लगाते हो तो कम से कम जिस क्वालिटी का म्यूजिक सिस्टम आपको इसमें देखने को मिल रहा है वो आपका पैंतालीस पचास हजार रुपए से कम नहीं आएगा। तो आधे पैसे तो आपके वो ही वसूल कर दे रहा है। आप एसी बदलवा नहीं पाओगे, आप उसके अंदर अलॉय व्हील्स और अलग से लगवाओगे, तो यहाँ पर एस वेरिएंट मेरे हिसाब से सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है और आपको आंख बंद करके उसी वेरिएंट के साथ में जाना चाहिए। आई होप आपको वीडियो देखकर कहीं ना कहीं क्लैरिटी मिली होगी। स्टिल अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, तो दोस्तों we have also launched a car consultancy through which we provide and we assist you in your car buying process. अगर आपके मन में डाउट्स हैं अपनी कार परचेज को लेकर तो आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर के थ्रू, जो कि इस टाइम आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, and get your queries sorted out. Thank you so much for watching the video दोस्तों। Please do subscribe this channel and press the bell notification icon to get the latest updates of our videos. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।